तो आज हम देस्स करेंगे class 12 का exercise 10.2 exercise 10.2 में हमदेस्स करेंगे सारी सारे सारे सबस्क्राइब करेंगे नाइन्टीन कोशन है पहली वह देखेंगे पर उससे पहले जितना इसमें इंट्रेक्शन यूज वह जो जो फोर में यूज होंगे जो जाने की जो डिदा है वह सारा डे यह हमारे पास एक ट्रिंगलर शेप है इसको नाम दे जिए आमने ओ ए और बी क्लियर अब ट्राइंगल ओफटर डिशन क्या और मान लो एक वेक्टर एमारा एक वेक्टर वह कहां से इस तरफ को जा रहा है यह डिर्यक्शन ठीक है और दूसरा वेक्टर वेक्टर यह इस जाएगा और इन दोनों वेक्टर के सम के इक्वल होगा यानि कि इनके अपोजिट जाएगा देखो द्यान समझो ए वेक्टर और वेक्टर सेम डिरेक्शन में जा रहे हैं तो जो तीसरा वाला रिजल्टेंट वेक्टर है वो क्या करेगा इनके अपोजिट डिरेक्शन में ज तब यह एक्वल आएगा इसके लेकिन अगर मानलों यह इस तरफ भी बढ़ जाता ना तो फिर यह रूल नहीं लगेगा यह रूल तभी लगता है जब दो एक जगह जा रहें से कि वर दोनों का सम यह संब यह रहा है यह समझ में आ गया होता है यह तरीकी कर दिखता है यही थड्र साइड का रूल है इसमें यही थर्ड साइड हमारी डाइगनल होगी बस इसको डाइगनल में काउंट करेंगा और सेम तरीक़े से सोल करेंगे जैसे मांनों यह वेक्टर था और इस तरफ को आगे बढ़ रहे हैं और यह अपोजित आ गया तो यहां पर फिर से नाम दे तो बिल्कुल सेम बस इसमें क्या होगा वो डाइगनल के बराबर दोनों एडजेसेंट साइड हो जाएंगे यह दोनों साइड जो है जो डाइगनल वाली साइड है ओ बी वेक्टर वह भी जो साइड है मान दोगी वाली तेक है वह इस तरफ को आगे जा रही है यह देखा था बिल्कुल वही यह दोनों साइड अब इसमें पर लोग्राम के इसाफ़ तो यह इसलिए यह रूल इसमें भी लग गया बाकी हम देखते हैं कि प्रोपर इसके एडिशन देखने वाले इसमें पूरा देखो एडिशन में क्या है कि वेक्टर का अधिशन कोमिटेव होता है जैसे कि एक वेक्टर में ब्लस कर देते हैं और जीए के साथ बात में आंसर सेम रहेगा अगर एक के साथ किसी जीरो आइड करेंगे तो कोई चेंज नहीं है निया जैसे हम नमबर तो ये के साथ अगर जैसे 50 को एड्ट करेंगे तो पचास भी एक तो किर दिया आप यहां पर क्या सीन मनता है जब उस वेक्टर में उसी का नेगिटीव एक्टर से करने के लिए हमें इस नेगेटिव सम करना पड़ेगा यह सब हो इसके आगे के रूट कर सकते हैं लेकिन बस इसका डबल हो गया मतलब कर सकते हैं यहां पर बोल दिया कि यह वेक्टर है और हमें चाहिए वन बाइट तो इसका भी आधा हो जाएगा यह मांदो इतना बड़ा तो चोटा सा बन जाएगा यह वेक्टर को नॉर्मनली लिखा किस तरीके साथ है मैं तो बताता हूं वह था हमारा आई जे और के कि फिर्म में इननमें आगे ब सी कोंपोरइन्ट है और यह इए यहां पे जो होंगे लिखतिया के किसी लेकThemps गाले हैं है सींबल ऐसा होता है अब बात करते हैं मंहलक्त के सबस्कान है सबस्क करें भी करें आंगे तो वह होता है वैक्क fällt आगे अब मुंनमलों, वेक्टर से यहां पे क्या है यहां हमार पास यहां पर xyz है है इस से यह वाला वेक्टर निकालने के लिए क्या करना पड़ता है हमें पता है बहार तो i लगएगा पहले वाले में वह तो लगता है लेकिन x 2 रहें है x-2-1 i यह एक नोर्मल पॉम है और इनको आगे हम सिंपल तरीके से यूज करेंगे डिखाते भी नहीं हो जाए इनको प्लस जैसे दो वेक्टर दे दिये यहां पर तीन है तो दो आई चीज़ा ही माइनस करके ठीक है वैसे होता है वेक्टर अगर दो पॉइंट की बीच में वेक्टर निकालना है एकежд約 je Grid यहां पर एक वेक्टर देंगे यहां पर इसके बाद हमें इंटरनल है तो आई सलीक है ख्रम यहां से बिल्कुल मिड़कुल मिड़कुल मैं वन रिशों वन तो बस क्या करेंगे इसका वेक्टर प्लस इसका वेक्टर बाइटू कर देंगे निए काफ पाएं निकालना पड़ेगा ठीक है क्या क्या इसमें हम बापर के यहां मिड़कुल करकें पार्ट है इन स्काली स्कार स्वक्टर क्या गरना इसमें हमें इन सब के बस वेक्टर निकाले है कुछ निकालने में वोर रखाइए और इसके लिए फॉर्मेल करें मैं ठीक शोर्म्म सब्सक्राइब रहे हैं ब्लूस एक अब पता है यह लोग मतलब है इनके अगे के जो numbers से अब फ़र्ष वाले वेक्टर के मार पास इसके लिख लिख ले सुन निए इसके डिर्येशन को साइन के सबसे हो इनके आगे से numबर क्या है नमबर कुछ भी नहां तो वन आएगा इसमें भी इसमें भी 1 और इसमें भी 1 इसको व्लब कर दो बस अंडरूट ए बी और सी तो वन का स्क्वर क्या होता है वन और वन यहां पर आजाएगा मार पास रूट 3 पहले एक आंसर हो गया कि ए वेक्टर का मैगनिट्यूड क्या है रूट 3 क्लियर दूसरे पर आते हैं सेकंड इसका मैं क्या कटरें तो बीनिट्व में इसका सक्वेसर प्लिस यहां पर 3 के स्क्वेसर का स्क्वेसर लिएगा यह पर 50 और यहां पे 9 तो कितना हो गया यह मिलके हो गए 13 और यह 62 रूट 62 इसका अंसर आ ठीक है अब बात करते हैं इस वाले वेक्टर की सी थर्ड पार्ट पर आते हैं में अब देखो इसका स्क्वेर क्या होगा देखो वन का स्क्वेर उपर वन नी हो गया 3 का root 3 का square से root कर जाएगा तो पूरा 3 आ जाएगा ऐसी 1 by 3 इधर भी 1 by 3 इधर भी अब क्या करेंगे इन तीनों काम लोग ले लेंगे LCN नीचे 3 है नीचे आगया 3 सब उपर सेम है तो 1 plus 1 plus 1 यानि कि आगे करें इसको तो यह बन जाएगा 3 by 3 कट के आगया 1 यानि root 1 और 1 का root करें square करें 1 ही answer आगया 1 अब देखो जिस भी वेक्टर का magnitude 1 आता है ना इसका मतलब वो यूनिट वेक्टर यह मैं तुम्हें पहले बता रखा था पिछली इंट्रक्शन में और फिर भी इस बार भी बतायता हूं तो देखो सिंपल सिंपल है सबस्क्राइब करें देखते हैं कि राइट तो डिफरेंट वेक्टर से में तो अलग लगए जिसका मैं तो इसका मैं तो इसका में निकलेगा यह आजाएगा 20 किना घाए और जिसका स्कुए मोन का स्कुए में चाल करने पर ग्रीड है दूसरा वैक्टरर देखो वह दो अलग लग में जिनका मेंग्टूर से मोग अगर मालो मैं इस थ्री को इधर लेया हूं आगे थ्री आई टू को बीच में रखें और इसको जे को के को मैं कर दिया मैं ठीक है जब वहां पर प्लस ही होना है तो फर्क तो कोई पड़ेगा नहीं यहां पर क्या है थ्री का स्क्वेर पहले आ जा कोई भी वेक्टर दिखो दूसरे वेक्टर में नंबर इधर दुदर आपस में इंटेशेंज करते हैं तो कोई दिखकर नहीं दो लिखो जैसे सेवन और एट जे नाइन के उसको उल्टा कर दो नाइन एट जे सेवन के आंसर सेम आएगा तो यह ऐसे दो वेक्टर हो जाएं होने से मतलब होता है घंडा होता है चल 결ा वेक्टर होता हैcción को में उसका उनिए यह यही मालम coffee वेक्टर उसका मैं इस पूरे और एके करके स्टेप बाई स्टेप करता है उससे दये स्टेशन को साइनhao निकलते हैं तो अलग अलग भी होते हैं तो पहले में क्या करेंगे दूसरे में वेक्टर बाइब एसी वेक्टर में यह हम समझ लेंगे दिक्कत वाली निया एंसे तर्क निकलते हैं हम उसका तर्फिर्चन को साइन बताना है तो महलों पहला मैंने मान लिया कि हमारा एक वैक्टर जिसमें आई जे और यह इसका डारेक्षन को सब्सक्राइब निकलते तो डाजिए पहल तो मैंनुटूट ऑफ क्योंगी नीचे वह लिखना हमें तो मेंग्झ्टीट ओफ ए क्या आएगा एक वंधन का सक्वाइर वंका स्क्वार और वंका स्क्वाइर कितना आजाएगा वन प्लस वन तरुट स्थी डिरेक्शन को साइन क्या आगया रूट थृ अब देखो इसमें जो पहला है ए त्युक यहां पर वन है यहां करकून के यहां सब महुंसे was your turn प्रोप्रश एक सब और से रहे cumulative दो जो मेर लोगंग करें तो नी खिच लिए पूसिधित मेर अउन यैज कि यहां सब्करद वश्क को बसक्त गहुत मेरें यह दें 我們 अब देखते हैं इसका भी पहले काम करते हैं निकाल लेते हैं तो इसका बन जाएगा यह हो जाएगा फूर का स्वेर इधर भी फॉरका स्वेर और इधर भी फॉरका स्वेर इतना हो गया 16 प्लस 16 प्लस 16 यहां पर आ जाएगा प्लस करने के बाद फॉर्टी एट को थोड़ा सिंपल करके लिखना पड़ेगा ऑटी दो से करेंगे तो आएगा थ्री फिर उपिर से करेंगे तो आएगा वं जैनी कि एक पर वन गया दो और बार तो दो दुनिए चार और यह आगया ति इसको लिख सकते हैं फोर रूट थरी इसको मैं लिख सक तो इसका मेंगिटूड निकालता है अब इसमें भी जब लिखके लिखते हैं अब माने इसका फर्स्ट है इस वाले पहले वाले को लिख रहा हूं मैं तो इसकी वैल्यू क्या बनेगी ऊपर क्या है चार और नीचे क्या इसका मैंगिटूड फोर बाय रूट 3 अब ध्यां से इस फोर से फोर नी कट जाएगा यहां पर बना जाएगा तो एक फिर से हमारा वन भाय रूट 3 विल्कुल इसकी तरह है वी में भी जिए दिशले लिखूंगा फिर चार से चार तो इसके पास बीसार है और इसमें भी चार उसमें हर पर कटे का वन बैर रूट यह तो बस अगले देखो इससे मोलईए इसमें इसमें क्या है एक यह वेक्टर है और यह वेक्टर आपस में इकल है का मतलब हर एक सबस्टांस सबस्टांस किया छेए यहां लिए पूरा इसके बराबर है तुम्य भी समझ में क्या हो ये अगर पूरे रापर है यहां पर जाठ को सातब कर था इतनी और य हम एक By सबसे पहले इसका डाग्राम अलते हैं तो इसका इनिशल पॉइंट कितना है तो इसका इनिशल पॉइंट कितना है से इसको माल लेते हैं इसको मान लेते हैं अब इसमें क्या बोलागा पहले तो स्केलर कंपोनेंट्स गया तो कैसे हैं उसके हम करते हैं x2-x1 और y2-y1 तो x2-x1 कितना आगा देखो इसमें से इसको माइनस करना है अब माइनस के 5 में से माइनस करना है 2 को तो यह हो जाएगा माइनस का 7 एक आ गया यह ठीक है दूसर देखो y2-y1 करना है 7 में से करना है वन को तो एक बन जादा लाइन करने तुम्हें दिखेगा नहीं रुको एक अपना 7 आगया माइनस का एक आगया तो यह तो है इसके स्केलर फॉर्म क्या बनी हमारी एक है माइनस का 7 और एक है अब इसी की वेक्टर फॉर्म के लिए कुछ नहीं करना पड़ता तेम्पल कर देते हैं इसको जो बिएक्टर कॉम्पोनेंट बनाने इसके वेक्टर कॉम्पोनेंट क्या बन जाएंगे इनके एक्टर दे रखें तीनों प्लस करके बताना है यूद यूद यह को यहीं तरीके से प्लस करो एक और नो Packy और बन गया तो का टूआई और माइनस का टूआई आपस में कैंसल हो गया पूरा तो घेवा जीरो आए भी प्लस कैसे दोनों पर ले तो फिर वनाई वनाई pencil के इनद वहां पर सिप्संच है और मायनस के टो गए मैनस सवाय माइनस------ si नए निशान को बड़े वाले काई इब बागी फाइजासाव वन लिखते नहीं है यह भी हो गया अब आते ही यूणिट वेक्टर निकालने हैं एक वेक्टर दे रखें कि उसकी तरह में यूणिट वेक्टर में एक हलका सा फर्क होता है जैसे डिरेक्शन को साइन वालो उसके नहीं आधे लेकिन इसको यूनिट वेक्टर बनाना हो तो यह यूनिट वेक्टर में लगा होता है और अगर हमें नंबर से मतलब होता है वह एंगल होता है यह वेक्टर का मेंग्ट्यूड कितना जाएगा हमारे पास वन का स्क्वेर यहां पर यहां पर यहां पर रूट इस बताने तो हम आई जी नहीं लगाते लेकिन अब हमें आई जी के लगाने पड़ेंगे सब में ठीक है तो देखो पहला क्या हो गया हमारा पहला आएगा हमारा यहां पर वन ना वन क्योंकि देखो इसमें वेक्टर को हमें लिखना तो वन बायरूट सिक्स ए लगाते ही अभी यूट वेक्टर ठीक है दूसरा क्या है यहां पर प्लस भी लगाएंगे साथ में यूट वेक्टर को पूरा तरीके से लिखेंगे और यह है फिर से 1 by root 6 जे ठीक है अगला क्या है तू बाइरूट 6 कि यह हो गया हमारा अंसर अब आते हैं इसके देखो अगले कुशंस पर देखो अगले कुशंस में क्या बोला है मैं फाइंड यूनिट वेक्टर निकालना है इसमें भी इसमें भी बोला है कि हमें यूनिट वेक हमें वेक्टर से होता है और इन दोनों को प्लस करने के बाद यूनिट निकालना है है पर इन दोनों को क्छ रहुंगा, तो बिदेंगे तो को थीकैं के बर दोनों में प्लस integ alde सरे लागई कमें तर, प्लस करके में इस spentosse इंवारे तो डी को तो सोल करते हैं पहरे इसमें यह कि यह हमारा वसक्ति हए रहे रहना तो किया है फॉर मैंसे वाले मैंसे i निकाल देंने नहीं हमारे प्यूछ को अव्यागे देक्शि कॉर्स तो फॉरर भीता यह कि दो स्क्वेर और प्लस थ्रीका स्क्वेर् यह हो जाएगा नाइज प्लस नाइन यानि की रूट 27 थेकर है रूट 27 और पस यह आ गया है अब हमें यह बोला है इसका हमें लिखना इसका बस पीक्यों चालते हैं यूनिज्वेक्टर वह कैसे निकालते हैं प्लस प्लस ए वेक्टर का मैंगिट्टूड ठेक है तो सोल करते हैं इसको भी जो कर सकते हैं हाँ ये सब्सक्राइब यह इसे इसको अगर हम ऐसे करेंगे टी सैवन जाएगा यह थी पर रूसर अब भी इसको लिकिंगा घर यहां पर नहीं में पर पहला हमारा पहला है 3i कैप और 3 root 3 इससे यह कट जाएगा यह बन जाएगा हमार पास 1 by 3i कैप ठेक है मतलब यह पहला बना मैं अब सीधा डायट लिखाँ अब सब में ऐसा ही होगा इसमें भी 3 सी 3 कटेगा हर बार तो यह आ जाएगा 1 by 3 अगला जाएगा 1 by 3 कैप यह आगए हमारे पास इसके और एक का चलो लिखी देता हूं यह दुबारा लिखना मैं कोई बड़ी बात नहीं है इसमें 3i और 3 root 3 से ऐसे कटा था इंडिविजुल करके दिखा सकते हो पर मैं तुम बता दी कि यह सब मैंने लिखे कैसे है यह आगे तो 1 by 3 यह पहला हमारा डिक्शन को साइन हो गया दूसरा वन बैठी तीसरा और यूनिट वेक्टर में लिखना था तो आई जे के प्लस मैंस सब दिखना पड़ता है अब देखो इसमें क्या है यह दे रखा बी दे रखा पहले बोला है कि इन दोनों का क्या कर दो पहले तो सबस्क्राइव कर देते हैं तो ए वक है ठीक है तो ए प्लस वेक्टर कर देते हैं यूट्छी आहिगा टू लिखले है वहां निक निकालने के लिए इसका उपर इसको लिखेंगे नीचे इसका मैंग्ट्यू लिखने देखो किया आपने बास तो मैंग्ट्यूट निकाल लेते हैं तो ए और बी का मैगनिटूड ऐसे गर कि तो निकाले तो यहां पर वन है उसका स्क्वेर यहां पर पुछ जीर पर फिर भी लिख बिचाए टाइप पास के लिए और यहां पर भी वन है इसका वी स्क्वेर हो गया यह हो गया सोल करने के बाद वन प्लस वन यानि कि कि इतना आ गय व्यर्ड फिटर का है में यूनिट वेक्टर लिखेंगे हैं ए आ यूनिट वैड में इस तरीकह से ठीक है तो ओर वह होगने ज़्सवीठों के इसमें को यह प्लस नंबर क्या है यह तो फो यह बहुंद कि यह सब्सक्राइब यह इसके अंसर के अगले छोड़ी में इसमें कर दिया तिया इसमें प्लसन से में हमें किया बोलै कि find a vector हमें एक nikala निकालना है एक ऑक करना है इन इन दिरेक्शन अग्यम म्हें रखा यहां पर यह वारा यहां पर जिसका इन वह उसका यह रिख निरेंक ex 5i minus j और plus 2k के equal ठीक है अब इसका क्या करते हैं पहल तो magnitude निकाल लेते हैं और इसका अगर हम magnitude निकाल दें तो यह कितना बन जाएगा यह आजाएगा हमारे पास under root 5 का square minus 1 का square और भार तो plus ही आएगा यहाँ पर यह प्लस आएगा और 2 का square तो 5 का square कितना हो गया 25 1 का square 1 ही होगा और यहां पर आगा 4 यह हो गया root 30 अब root 30 किसी का कोई वैसा number निया जिसका हम square root निकालते हैं तो यह इसका vector आगा ठीक है अब देखो हमें क्या करते हैं हमें बताना इस vector को इस vector के इसका जो magnitude है वो 8 vector है ठीक है यहां से अगर मैं इसका vector निकालों जो a vector है हमार पास वो कितना है 5i by root 30 और फिर minus j by root 30 और plus का 2k by root 30 20 अब देखो इसका magnitude कितना दे रखा था इसका तो magnitude हमें लिख दिया कि vector by magnitude लिखा इसका अब इसका magnitude हमें दे रखा है 8 यह वाला दे रखा हमें 8 ना तो फिर हम क्या करेंगे यहां पर अगर 8 unit है इसके बराबर तो यह 8 वहां पर चला जाएगा तो यह हो जाएगा मल्टिप्लाय में इन सब के रूट 30 माइनस का जे रूट 30 और प्लस का 2K रूट 30 अब यह इससे मल्टिप्लाय हो जाएगा फिर हम आपस एवेक्टर की वैल्यू आ जाएगी क्योंकि एवेक्टर क्या होता है वैसलिकली यूणिट वैक्टर था नहीं तो यह वैक्टर यहां पर यह वैक्टर और इसका मेंग्टूड यह वाला यहां से चलाएगे वहां पर मल्टिप्लाय में इन सब के साथ मल्टिप्लाय हो जाएगा यह जाएगा 40i बाइड रूट 30 कैप माइनस एट जे बाइड रूट 30 रूट आएगा रूट ध्यान रखना और प्लस का अब एट तो शिक्स्टीन होता है यह बन जाएगा तो देखो सबसे पहले इसको माल लेते हैं अगर हम एट यह क्या है हमारा 2i3j4k यहां से निकालते हैं वी वेक्टर हम इसको मालेते हैं दूसरा लेको बीवेक्टर 4i6j और माइनस का 8k दो वेक्टर माल लिए अब हमें 10th क्लास के इसाफ़ से हमें पता है कि लाइन्स को जब हम निकालते हैं तो तब वेक्टर कोइंसिडेंट तब ही वह को लिनियर हूंगे तब ही आपाएंगे अगर मालूं में इससे एवन दो निकालनो इसका टू इसका एटूब आई माइने का ये कट करके कितना आगया माइनस का 1 बाइटो देखते हैं यह माइनस का 3 ऊपर से नीचे यह भी आजाएगा कितना 1 माइनस का 1 by 123 royal s2 144 माइने yep morning इसको करेंगे तो मितना रहे यहां कि हम 105 जीनल न दा वैक्टर्स आर को मिनियर चुक्छ यह कंडिशन आती सी तब हमें बता था कि वह को इंसिदेंट का मतलब कि एक क्यों पर एक है या तो पैरलेल है और ऐसे होंगे तो हमें पता है कि तरफ आगे बढ़ रहे होंगे तो यह हो गया आप आते हैं इसकी कुछ नंबर तो यह इ तो अगर इसको में लेता है इसका पहले तो यूनिट वेक्टर निकालते हैं तो एक का में गाएगा अंडरूट 1 का स्क्वेर प्लस 2 का स्क्वेर और प्लस 3 का स्क्वेर कितना हो जाएगा यह मिलके आ अब इसका क्या करने ने तो दा डायेक्शन को साइना एं लम्न करते लगाता रूच्वा लूट 14 कि ने इसक है अब आते हैं अन्स मिलक टोट कुछ नंबह 15 और कोश्टनमर निकालने हैं दो निकालने हैं में दो पॉइंट से रखें का नमें से मैं पहले से करक्द है और के इसके एक्वली इनक्लाइन और इस सबसे पहले तो एक वेक्टर निकाल लेते हैं हमें बोला ना की डिरेक्टर निकालते हैं तो वेक्टर कैसे आएगा बी मैंस को माइनस कर दो माइनस का वन है ठीक है यहां पर यहां पर यहां पर यहां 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 पर यह ठीक है इसको सिंपल करके लिए तो माइनस का तो आइ माइनस माइनस यह भी हो जाएगा माइनस का फोर जे और यह वन और यह दोनों मिलके भी प्लस हो जाएगा दो मैंस तो 3 plus 1 4 यानिकि प्लस का 4K यह बन गया हमार पास AB वेक्टर इसका क्या करने डिरेक्शन को साइन निकाल देना है बस तो निकाल दो एक इसका मैंनिटूड से यह उसके लिए में तो मैंनिटूड निकाल लेते हैं मैंनिटूड कैसे निकालेंगे मैंनिस 2 का स्क्वेर प्लस मैनस के 4 का स्क्वेर expand अ यहो जाएगा हमिरे पास 460 यानिविद्छ इएओ इक्वेर टूविपर 36 का रूट हम संप पता है सक्वाई रूट व भो 16 होता है यहां से पस इसके को साइन गज tienes क्योंते हैं या फिरते हैं मान लो क्या मान लो एक लेम और एंगल की की फोर्म में इसमें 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 ऑंगल भी तो यहां पहला था या माइनस का 2 x 6 ज्यांस पर जो माइनस का 2 x 6 कितना आ गया है माइनस का 1 x 3 M की बात करें तो M कितना है माइनस का 4 x 6 यह कितना आ गया माइनस का 2 x 3 निकाल लेते हैं कितना है प्लस का 4 x 6 यह से कट जाएगा तो तो बाइस पूछा थे कि बिल्कुल अलग है अभी तक के कोश्चे पर आगे और अगले चैप्टर में ऐसे कुछन भूत आने वाले ठीक है इस एक्सेस पर तुम्हें बना के निखाऊ पर जैसे यह तीन निख्टर साइगे आपर तीन वेक्टर के लिए जैसे की यह लाइन होती है यह यह क्या बोले कि जो वैक्टर है यह एक कोई भी रेंडम हवा में मालो यहां पर कहीं वेक्टर है इस तरीए ठीज़ी स्पेस में यह है हमारा वह वेक्टर इसको नाम देते हैं चलो एंगल ब बना रहा है जिसको हम ऐलफा कहते हैं और वाई सद्ट के साथ एक बनाल कोई यू सब्सके साथ बनाएगा देताए that अकेला वेक्टर इंगल बनाएंगा यह बताने वह टो इसका निकाल दो magnitude वह कितना जाएगा 1 का square 1 का square 1 का square क्योंकि सब में 1 है यहां पर आ जाएगा 1 plus 1 plus 1 यह नहीं root 3 आ गया ठीक है यह आ गया अब direction cosine लिखते हैं direction cosine में तुम्हें 10.1 में clear किया था मैंने लेकिन फिर भी समझ लो जो L होता है ना वो basically cos alpha के बराबर होता है जो M होता है फिर से बदारों ठीक है वो cos beta के बराबर होता है और जो N होता है वो cos gamma के बराबर होता है यह यह तीन चीज़ यह रखो ठीक है हम इन तरीके से यूज करते हैं जब हम से सिर्फ direction cosine पूछाते हैं LMN की फोम में angle पूछा तो cos प्राइब यहां से पहला L के मारे पास यह 1 रूट 3 1 रूट 3 M के मारे पास सें 1 रूट 3 और N के मारे पास सें 1 रूट 3 अब angle पूछा है वह भी बराबर हैं यह वह भी दिख़ें अब यह किसके बराबर होता है cos alpha के बराबर है यह किसके बराबर है cos beta के बराबर है यह किसके बराबर है cos gamma के बराबर है ठीक है अब देखो कि angles बराबर है यह नहीं है अगर यह कोस को इधर भीज़ दो यह इस तरफ तो alpha की value यहां पर क्या आएगी alpha आ जाएगी cos inverse 1 by root 3 जान से समझो मैंने cos को इधर एंगल की value के बात हुए यहां ठीक है तो इसके आगया cos inverse अब मैं यहां से बीटा को मैं बीटा को ही रखूं ठीक है और फिर से cos को इधर भीज़ दो तो यह भी बन जाएगा cos inverse 1 by root 3 को यहां पर भी 1 by root 3 है इसको भीज़ दें गामा को मालूम है यहीं रखता हूं ठीक है य को बाते हैं मिसके अगले को नंबर 15 में क्या बोला है कि find the position vector of R which divides the line joining two points whose position vectors आज एक वेक्टर यह रखा है दूसरा वेक्टर यह रखार इंदर रेशो ओफ दिस टू और वन के रेशो में दे रखें इंटर्नली भी निकालना एक्स्टर्नली निकालना दोनों का फोर्म ने को और क्यों वेक्टर क्या है मार पास यह है माइनस का आई प्लस का जे और सबस्के यह दो ऐक्टर ज्यां के यह इसके बीच में कोई यहां पे資 NOW क् dafür क्योंकि रेखा है इस तरीके से गिरा हुआ है तो हमें इसका वेक्टर निकाल के बताने बस तो तरीके से निकालेंगे इसका पूर्मला है हमार पास और वेक्टर पहले हम इंटर्णनली निकाल इंटर्नली का क्या एम बी-प। N A by M plus N ठीक है externally क्या formula है externally का formula है हमारे पास MB minus N A by M minus N यह दोनों formula अप्लाइए करेंगे इसका वेक्टर भी बन जाएगा उसका इंटर्नली भी एक्टर्नली ठीक है कैसे निकालते हैं सबसे पहले M कितना दे रखा हमें M है हमारे पास 2 पहला म होता है दूसरा म होता है तो 2 है इसके साथ B वेक्टर लिखने हैं जो दूसरा वाला वेक्टर मान रखाए हमने यह वाला ठीक है तो यह माइनस का i, j और k, minus का i, plus का j, और plus का k, इसके साथ plus करना है, n हमारा 1 ही है, इसके अंदर कौन सा, पहले वाला वेक्टर आएगा, तो i, plus 2j, minus का k, बस इनको solve कर देंगे, अच्छा नीचे भी है, नीचे क्या है, m, plus n यहांनी, 2, plus 1, इनको solve करते हैं, देखो, यह हो जाएगा, minus का 2i, और फिर, plus का 2j, मैं इसको इन सबसे multiply आगा रहा है, और फिर, plus का 2k, यहां पर यह सेम ही रहेगा, one से multiply आने के बाद, इसमें कोई change नहीं आएगा, इस प्रकाल से, नीचे 3 है, 2, plus 1, 3 हो गए, ठीक है, इसकी बात करने तो कोई, यह, plus का 1 है, यह, minus का 2 है, यहां पर यहां है, यहां पर आदा है का plus का k, नीचे by 3, इसको solve कर लेता है, तो यह बन जाएगा i by 3, या फिर, 1 by 3 i, और यह बन जाएगा 4 by 3 j, और यह, 1 by 3 k, यहां पर भी, मैं 1 by 3 i लिख सकता है, तो यह हमारा or vector आ गया, किस तरीके से, इंटरले नी निकालने पर, इस तरीके से, अब एक्षानले में माइनस करना है, तो M, B यह पूरा ही same लिख रहे है, या आपर 2 minus का i, plus का j, plus का k, ठीक है, plus करना है, यह इस बर minus करना है, इस बार हमें minus का 1 आएगा, और a vector यहा अमारे पास इदर ही, यह है, एक इसका A vector, ठीक है, by, by hat 2, फोल करो, यह, से भी आजाएगा, माइनस के सब का साइन चाएक और यह भी माइनस का यह और नीचे क्या है नीचे नीचे हमारे वन है और वन को इससे आगे हम लिखेंगे तो है और यह भी कोई फर्क नहीं पर नहीं और यह दो-9 – कि और नहीं यहोगा है इसी तर यह होगा इस अवह है शोच्छीन बाती है जो दो सब्सक्राइब निकालना है मिड़ पॉइंट वाला मिड़ पॉइंट वाले के लिए मैं तुम्हें सीधा ना पता है था कि यह वेक्टर प्लस बी वेक्टर बाइब तू कर देना अंसर आजाएगा अपने आप यह है वह यह इसलिए है क्योंकि देखो सब्सक्राइब तो इसकी वेक्टर फॉर्म में लिखें अगर तो यह बन जाएगी इसकी वेक्टर फॉर्म बनेगी प्लस का जे और माइनस का टू के इसका क्या करने मिड़ पॉइंट बादा नों लगा दें मिड़ पॉइंट का क्या था हमाल पास a vector plus b vector by 2 solve कर देते हैं इसको a vector क्या आपने बास 2i plus 3j plus 4k ठेक है साथ में यहाँ पर क्या आपने बास यह है प्लस ही करना नहीं तो कोई sign change में मैं सीधा लिख रहा हूं 4i और प्लस जे माइनस का 2k by 2 2 और यह मिलके 6i 3 और यह मिलके 4j और 4 और माइनस का 2 ना तो यह नहीं कि माइनस प्लस का 2 यह भी चार बड़ा है ठेक है बाई 2 अब इन सबसे इंडिविजियली कट हो जाएं क्योंकि सबके लिचे टू लगा होगा है तो फाइनल आंसर क्या आएगा हमरे पास मतलब यह सेपरेटली जब में के जिए सिक्स बाइटू आई तो एक मैं सब कटे कटे जाएंगे ने कि करके तो यह हो जाएगा थ्री आई कि तीसरी यहां की बिरावर होती है तो अगर माल लेते हैं इन में से सबसे पहले ऑटना पड़ेका पर आएगवेक्टर निकालना लाइन बनानी एक्जेक्टली ठीक है अगर हम इनका अगर करें लाइन का तो लाइन किसे बनाएंगे सबसे पहले हम निकालते हैं a-b a-b बनाएते हैं a-b वेक्टर कैसे आएगा कुछ नहीं करना a-b को माइनस करेंगे तब ही तो आएगा कि अबीा मैं इसको इस से माइनस करेंगे तो कि अगर जाए chroni कि तो जाए मैं एक यह को माइनस का माईनस और इसमें से माईनस करेंगे माइनस के में बिद्री को तो कितना आजाएगा या जाएगा प्लस का थ्री के प्लस का थ्री जे और साथ में इसको करेंगे प्लस का के और यह माइनस माइनस करेंगे है आई- सबस्क्रा और आगर माइनस का थ्री माइनस का थ्री प्लस का यांड या चैए अब अग्ला मैंस का फाइव और माइनस का के यानिकी माइनस का 5 माइनस का 6 और यहां पर जे आएगा बीच वाले में यहां पर आगया के अब निकालते हैं a c c लेंगो एभी तक हो आगी निकाल दी अब निकालेंगे हम्हाँ राइन की साथ से चलते हैं इसको माइनस करना पद़ flat हाँ तो 3 मैंण से यह तो कितना ट्रीम से जब आएगा तो अगी तो 2 7 इसमें से यह जाएगा तो 4-------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------- निंगास नियुक्त उन्द हो चल कुछ और में इसनी को सब्सक्राइब यहां जाएगा ऑंडर रूट इस वन का स्कुरहए है कधी दूसर तूसरा Edu अन्दखाव निगालते है यह आ जाएगा BC वेक्टर अंडरूट इसका जाएगा माइनस का स्क्वेर माइनस के टू का स्क्वेर प्लस माइनस के सिक्स का स्क्वेर वह साथ मैं आप दिस देकालते हैं मैंनिटूड वैसिकली डीक्षं होती है से इसलिए मैं से निकाल रहे हैं कि एक सेटिंगरं में कि तरीक्षिन में मेंचिनות करके हैं इसलिए मैं जो निपार का मतलब है उसलिए का उसे कम से कम उसकी इतनी प्लस माइघ का स्कुर्ड यह प्लस यह जाएगा अपने पास वन का स्कुर्ड इनको सोल करेते हैं यहां पर देखो कितना आ जाएगा वन का स्कुर्ड यह बनेगा इसको आगे ही सोल करते हैं इस ट्राइंगल को मिटा रेता हूं कि यहां पर आजाएगा वन का स्कुर्ड वन यह हो जाएगा मिलके कितना नाइन और यह हो जाएगा ठीक है और फिर इसको करते हैं यह हो जाएगा वन और टू का स्कुर्ड फॉर और यह हो जाएगा कितना 36 clear इसकी बात करते हैं तो यह जाएगा 2 का स्क्वेर 4 1 का स्क्वेर 1 और 1 का स्क्वेर 1 यह दोनों माइनस में कोई फर्क ने पड़ता दोनों माइनस में तो माइनस में रहेंगे बन गया तो प्लस में आता है इसको सोल करें ऊपर वाले को तो यह कितना बनेगा 25 और 10 मिलके 35 यह वाला बन गया हमरे पास इसमें आगर हम एबी एबी वेक्टर को और प्लस बीसी तो बीसी से सबसे बड़ना यह करें को कि वह कहते तो वह ब्राबर आ रहा है है हमारा क्यों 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 क्या कितना होगा स्कॉर से रूट कट गया यह आ गया 35 यह उट्वर स्कॉरसे कट गया तो 41 इन दोनों को it is a our बेंदीगिलर लिए यह यह कुशंळ में राइट अंगल राइट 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 आंगल राइट अंगल राइट राइट आइगल राइटो इससे तो मैं आइडिया होई गया की कौन-कौन सी साइड है यह बता है तो यह बताने की जूट नहीं है पिर भी बता रूट 6 और मिलके कितनी आब आगई रूट 41 अब इसके दो एंसीग्यू देख लेते हैं फिर यह खतम हजाएगा इसके लास्ट के दो एंसीग्यू पर बस यह दो एंसीग्यू खतम और यह एक साथ हमारी इसके बताने को तो मैं ठीक लगा सकते हैं कि कैसी कैसी वह रहीं आपके डियांगल की ट्रीफ से बताना इसमें से कौन सा नहीं है झान समझें नहीं है ठीक है अब इन में चार एक्वेशन है हमने ट्राइंगल वेक्टर डिशन क्या पड़ा है जैसे मानलों यह यह दोनों सेम डिरेक्शन में और यह इसके अगेंस्ट है यानि इस तरफ नहीं जाके उस तरफ है यानि कि इसका मतलब है जो एसी है एसी वेक्टर वो एबी प्लस एक्वल होना चाहिए यह ट्रू स्टेटमेंट है इसके हिसाब से जो जो सैटिस्फाय हो रहा है वो ट्रू है जो नहीं हो रहा वो फोल्ट है ठीक है पहला देखो अगर मानलों यह यह वाला अगर मैं इस एसी को उधर भेज़ दू उस तरफ ठीक है यह जब इन दोनों के एक बराबर है मानलों यह 15 और 15 नहीं 15 आर अगर इसको वहां पर भेज दु तो यह 15 और 15 मिलकर पिर से बिदू झा दूसरा देखो इसमें क्या एब प्लस एसी लिखा यहां पर अब देखो और अगर मालो कभी भी यह लिखा है और यह वेक्टर लिखा है यह दोनों बिल्कुल आपस में इंटर्सेंज हैं लेकिन नेगेटिव एसी का मतलब सी एई तो होता है जैसे कि मालो यह सी एवेक्टर हम ऐसे लेकर चल रहे हैं एक्जामपल के लिए एसी वेक्टर तो ऐसे आ गया फिर लेकिन अगर नेगिटिव एसी की बात करें तो वह सी यह तो है और एसी आता है इस तरफ लेकिन नेगिटिव एसी है तो उसको उल्टा जाना पड़ेगा उसको तो दोनों सेम डिरेक्शन तो यह भी जीरो आएगा कट जाएगा आंसरे बाद में ठीक है यह इसको रहें दो तीसरा देखो अगर एबी एसी है और फिर एवी एसी यह नहीं मालुक 15 आ रहा है तो दोनों को प्लस करें ठीक है यहां पर कौन सी डिरेक्शन ले रहे हैं नेगिटिव सी यह ने ठीक जाने से यह गलत जा रहा है पहला गलत हुए और एक ही गलत होता है यह हमारा सही आंसर है यह वाला जो है वह सही नहीं है नो ट्रू ठीक है यह फॉलो कर रहा है कहां पर दिखा दी नॉर्मल अगर मान लेते हैं एसी की उल्टी होती है पर नेगिटिव सी बन गया फिर लिखा लेकिन लगा दिया लेकिन लगा दिया दो यह वह से में अप्सार को कि आब हम देखते हैं कि कि क्ट होता है एक कॉलिने अब है कॉलिनल आफस में एक मिता है अब देखो इसमें कौन सा आथ नहीं है इसमें भी हम自己 कुछा कि कौन साथ सही नहीं है इन्कर्ड करेक्ट वाले क्वैब पता तो इसमें कलनता है लेकिन बाकि तीन सभी कैसे देख लेते हैं देखो इसमें का बोला है वेक्टर हमेशा इकोल रहेगा लैमडा कोई स्केलर वैल्यू रख लो इनका रहा है हमारा फूर बाय तरी आए जा रहा है हर बार क्योंकि तेखो हर बार सेम होगा तभी तो कुलिनियर होंगे यह आगया हर बार थेक इसमें बीको तो कुछ नहीं छेड़ रहा एक साथ में लेमडा लगा दूं यहां पर लेमडा की जए कोई तीन लगा दूं चार लगा दूं निक्टिप्लाइब लगा दूं लगा दूं लगा दीए है यहां लगा दिए यहां लगा दीए फोर लेमडा थी प्रोशन पॉर्श्ट नहीं लगाने पर तो इसकी बात करें एक्टर को एक्टर वह बेक्टर के यह वेक्टर है हमारा यह 4 है ठीक है और बी वेक्टर क्या हमारा चाहे माइनस का 4 हो चाहे दूसरी कंडिशन में प्लस का 4 हो आंसर वही आने वाल है माइनस का इसमें 1 by 1 और ऐसे में हर जगर सेम ही रहेगा का वो वैसे ही बिलकुल इको तो भी फरक है तो भी प्रोपोर्शनल होने हो नहीं को कुकि होगो तो यहां तो यह तो हमने देख लिया यह वाला सही कैसे कि वेक्टर ए और भी है वह तो पता ही जब को लीनियर होते हैं का मतलब क्या है कि डिरेक्शन उनकी बिल्कुल ऐसे रहने वाली है तो एक के ऊपर एक रहने वाली है तो डिरेक्शन तो होगी सेम लेकिन मैगनिटूड उनका अलग ह हो सकते हैं और दो वेक्टर है मालोई स्पेस में एक एक वेक्टर एक घूमरा चोटा से एक वेक्टर भी घूमरा बहुत बड़ा इनके डिरेक्शन सेम है वह हमें पता चलगा को लीनियर होने की वह सेम होगा एक ही सिच्वेशन थी जो गलत थी कि वह प्रपोर्शन नहीं प्रपोर्शन तो होते ही हैं तो यह हो गया हमारा पूरी की पूरी एक्टराइज है और मिलते हैं किसी नेक्स एसे मिनिटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे